Welcome to Mahapurush of the world YouTube channel. महापुरुषों की आज इस कड़ी में मैं बात करने वाला हूँ सर alexandercunnigham की, जिन्हें father of archaeological survey of India या भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण के जनक कहे जाते हैं। इन्होंने ही नौवीं शताब्दी में भारतीय धरोहर, भारतीय कला और भारतीय प्राचीन पुरातत्व संबंधित साक्ष्यों को खोजे थे, जिन्हें हम आज इतिहास में पढ़ते हैं। इन्होंने ही प्राचीन कला के पुराने सोने और चांदी के सिक्के खोजे थे। आइए इनकी जीवन की गाथा को सुनते हैं। सर alexandercunnigham का जन्म 23 जनवरी 1814 ईस्वी की लंदन, इंग्लैंड में हुआ। इनके माता का नाम जिननी वाकर था और इनके पिता का नाम एलन cunnigham था, जो एक कवि और लेखक थे। alexandercunnigham के तीन भाई थे, जिनका नाम फ्रांसिस cunnigham, जोसेफ cunnigham और पीटर cunnigham था। फ्रांसिस और जोसेफ ब्रिटिश भारत में अपने काम के लिए प्रसिद्ध हुए और जबकि इनका तीसरा भाई अपनी हैंडबुक ऑफ लंदन के लिए प्रसिद्ध हुआ। alexandercunnigham अपने बड़े भाई जोसेफ के साथ अपनी प्रारंभिक शिक्षा क्राइस्ट हॉस्पिटल लंदन में प्राप्त की। सन अठारह सौ उनतीस ईस्वी में सर वाल्टर स्कॉट, जो एक लेखक थे, इनसे प्रेरित होकर जोसेफ और alexander दोनों ने ईस्ट इंडिया कंपनी के एडिसकॉम्ब सेमिनार में कैडेटशिप प्राप्त की। इसके बाद चौथम में रॉयल इंजीनियर्स स्टेट में टेक्निकल ट्रेनिंग प्राप्त की। अठारह सौ तैंतीस ईस्वी में alexandercunnigham उनतीस साल की उम्र में सेकेंड लेफ्टिनेंट के रूप में बंगाल इंजीनियर्स में शामिल हुए और भारत चले आए। भारत पहुंचने के तुरंत बाद इनकी मुलाकात जेम्स प्रिंसेप से हुई। जेम्स प्रिंसेप एक बड़े विद्वान थे। इन्होंने ही journal of the Asiatic society of Bengal की स्थापना की और स्वयं संपादक भी बने रहे इस पत्रिका के। इन्होंने भारतीय पुरातत्व, प्राचीन भारतीय कलाकृति को खोजते थे, पढ़ते थे और अपनी पत्रिका में प्रकाशित करते थे। जब alexandercunnigham ने जेम्स प्रिंसेप से मुलाकात की तो alexander के मन में भी भारतीय पुरातत्व संबंधित कलाकृतियों को जानने की इच्छा बढ़ गई। वे जेम्स प्रिंसेप के घनिष्ठ मित्र और विश्वासपात्र शिष्य बन गए। सन अठारह सौ चालीस ईस्वी में alexandercunnigham की शादी एलिसिया मारिया विस से हुई। इनके दो बेटे हुए, एक का नाम एलन जेसी cunnigham था और दूसरे का नाम alexander एफ डी cunnigham था, जो दोनों आगे चलकर ब्रिटिश इंजीनियर में कार्यरत रहे। alexandercunnigham का जिज्ञासा प्राचीन भारतीय पुरातत्व संबंधित कलाकृति में इतना बढ़ गया कि इंजीनियर पद पर रहते हुए उन्होंने अठारह सौ सैंतीस ईस्वी में फ्रेडरिक चार्ल्स मैसी के साथ सारनाथ में खुदाई की और बहुत सी कला आर्टिफैक्ट्स या कलाकृति की खोज किए और उन खोजे गए मूर्तियों के चित्र भी बनाए। अठारह सौ बयालीस ईस्वी में उन्होंने संकासा में और अठारह सौ इक्यावन ईस्वी में सांची में खुदाई की।
दो साल बाद उन्होंने एक पुस्तक प्रकाशित की है जिनका नाम द भिलसा टॉप्स था। इस पुस्तक में उन्होंने बौद्ध धर्म के इतिहास के बारे में लिखे। सन अठारह सौ इकसठ ईस्वी में रॉयल इंजीनियर से वे रिटायर हो गए। रिटायर के कुछ महीने बाद भारत के तत्कालिक वायसराय लॉर्ड कनिंघम ने alexandercunnigham को भारत सरकार के पुरातत्व सर्वेक्षण कर्ता के रूप में alexandercunnigham का जिज्ञासा प्राचीन भारतीय पुरातत्व संबंधित कलाकृति में इतना बढ़ गया कि इंजीनियर पद पर रहते हुए उन्होंने अठारह सौ सैंतीस ईस्वी में फ्रेडरिक चार्ल्स मर्सी के साथ सारनाथ में खुदाई की और बहुत सी आर्टिफैक्ट्स या कलाकृति की खोज की और उन खोजे गए मूर्तियों के चित्र भी बनाए। अठारह सौ बयालीस ईस्वी में उन्होंने संकासा में और अठारह सौ इक्यावन ईस्वी में सांची में खुदाई की। दो साल बाद उन्होंने एक पुस्तक प्रकाशित की जिसका नाम था द भिलसा टॉप्स था। इस पुस्तक में उन्होंने बौद्ध धर्म के इतिहास के बारे में लिखे। सन अठारह सौ इकसठ ईस्वी में रॉयल इंजीनियर से वे रिटायर हो गए। रिटायर के कुछ महीने बाद भारत के तत्कालिक वायसराय लॉर्ड कैनिंग ने alexandercunnigham को भारत सरकार के पुरातत्व सर्वेक्षणकर्ता के रूप में नियुक्त किया और फिर alexandercunnigham ने Archaeological survey of India या भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण, जिसका शॉर्ट फॉर्म होता है ASI, इसकी स्थापना की है। अठारह सौ इकसठ से अठारह सौ पैंसठ तक ASI बना रहा, लेकिन धन की कमी के कारण इसे समाप्त कर दिया गया। alexandercunnigham इंग्लैंड चले आए। घर आने के बाद वे अपना लेखन कार्य जारी रखे और उन्होंने दिल्ली और लंदन बैंक में डायरेक्टर के रूप में भी कार्य किए। सन 1870 ईस्वी में लॉर्ड मेयो ने Archaeological survey of India को पुनः स्थापित किए और फर्स्ट जनवरी अठारह सौ इकहत्तर ईस्वी को alexandercunnigham को डायरेक्टर नियुक्त किए गए। डायरेक्टर नियुक्त किए जाने के पश्चात alexandercunnigham इंडिया चले आए और अपनी पुरातत्व सर्वे जारी रखे। उन्होंने कई सारे साइट की खुदाई किए, बहुत सी कलाकृति को खोजे और उन पर अध्ययन किए। उन्होंने कई सारे धरोहर, कलाकृति, मूर्तियाँ, अभिलेखों और प्राचीन सोने चांदी के सिक्के, कई सारे बहुमूल्य रत्न की खोज किए। उन्होंने बहुत सा प्राचीन सोने चांदी के सिक्के इकट्ठा किए थे, लेकिन इनमें से अधिकांश तब खो गया जब वे स्टीमशिप से सिंधु में यात्रा कर रहे थे। नवंबर अठारह सौ चौरासी ईस्वी में सिलोन के तट पर बहुत सी सिक्के खो गए। 30 सितंबर अठारह सौ पचासी ईस्वी को Archaeological survey of India से रिटायर हो गए और फिर इंग्लैंड चले आए। इंग्लैंड आने के बाद वे अपना और शोध और लेखन जारी रखे। इन्होंने कई सारे पुस्तक भारतीय पुरातत्व संबंधित साक्ष्य से लिखे। इनके पुस्तकों का नाम था भिलसा टॉपस, भारत की प्राचीन भूगोल, लद्दाख, भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण खंड एक, भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण खंड टू, भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण खंड तीन, कार्पस इंक्रिप्शनम इंडिकारम, भरहुत का स्तूप, भारतीय युग की पुस्तक, प्राचीन भारत के सिक्के, महाबोधि या बुद्ध गया में बोधि वृक्ष के नीचे महान बौद्ध मंदिर, मध्यकालीन भारत के सिक्के, यह सब इनकी भारतीय रचनाएं थी। 30 मार्च 1840 ईस्वी को दक्षिण केंसिंगटन लंदन में alexandercunnigham की मृत्यु हो गई और उन्हें केंसल ग्रीन कब्रिस्तान में दफनाए गए। यह थी इनके जीवन की कहानी जो भारत के लिए अपना योगदान दिए थे। सच बात यह है कि प्राचीन भारत हमेशा से ही सोने की चिड़िया था, एक समृद्ध राष्ट्र के लिए जाना जाता था, परंतु बाहरी आक्रमणकारियों ने हमेशा भारत को लूटा। मुगलों का आगमन से प्राचीन भारतीय धरोहर मंदिरों को तोड़ा गया और लूटा गया और देश को आर्थिक रूप से कमज़ोर किया गया। जब अंग्रेज आए तो उन्होंने भारत में बहुत सी धरोहर, कलाकृत, सोने चांदी के सिक्के और आलेखों की खोज की, परंतु बहुत सी चीज़ें जैसे चा-, चांदी, सोने के सिक्के, प्राचीन मूर्तियाँ, कलाकृतियाँ, अनमोल रत्न और कोहिनूर हीरे, बहुत सा चांदी, सोना और कई सारे अनमोल वस्तुओं को अंग्रेज अपने देश लेकर चले गए। जब भारत स्वतंत्र हुआ तब भारत एक गरीब देश बन गया था, लेकिन अब भारत एक नए स्वर्ण युग के तरफ है। आज हम alexandercunnigham के बारे में पढ़े हैं। आप अपना ख्याल रखें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you so much.